हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The E Nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI 08 का लास्ट ईयर दिसंबर 2022 का एक क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करने वाले हैं। क्वेश्चन पेपर से हमें बहुत सारी लर्निंग मिलती है। इसके बारे में अगर हम थोड़ा सा बात करें, अगर आप ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करते हो या कोई भी क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करते हो तो सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ क्या होता है कि किसी भी क्वेश्चन पेपर के अंदर में जो क्वेश्चंस पुटअप किए गए हैं उसका पैटर्न क्या है, किस तरीके से क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। अगर हमें वो समझ में आता है तो आप अच्छे से आंसर ले दे पाते हो। कई बार क्या होता है कि हम किसी भी सब्जेक्ट को, किसी भी टॉपिक को बहुत अच्छे से कवर करते हैं, बहुत अच्छे से समझते हैं, पर अगर क्वेश्चन घुमाकर पूछ लिया जाता है, क्वेश्चन को थोड़ा अटपटे ढंग से पूछा जाता है, तो फिर हमें समझ में नहीं आता। तो सबसे मेन चीज़, जब हम क्वेश्चन पेपर को स्टडी करते हैं तो हमें समझ में क्या आता है कि किसी भी क्वेश्चन का पैटर्न क्या है, what is the pattern of that question, ठीक है, वो हमें समझ में आता है। दूसरी चीज़ क्या होता है कि अगर आप ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन पेपर को स्टडी कर रहे हो, नॉर्मली मान लो पाँच साल का क्वेश्चन पेपर को स्टडी किया, छः साल का क्वेश्चन पेपर को स्टडी किया, तो आप बहुत सारे क्वेश्चंस को विजिट करोगे, ठीक है, और आपको एक ही क्वेश्चन कई तरीके से पूछे हुए दिखेंगे, जिससे आपको समझ में आएगा कि एक क्वेश्चन को कितने तरीके से पुटअप किया जा सकता है, ठीक है, ये भी हमें समझ में आ जाता है। तीसरी चीज़ क्या होता है, वैरायटी ऑफ क्वेश्चन तो आपने देख लिया कि इतने तरीके से पूछा जाता है, ठीक है, साथ साथ में जो आपके टॉपिक्स हैं, जो आपका सिलेबस है, वो भी नाइन्टी परसेंट ऑलमोस्ट कवर हो जाता है। दोस्तों, आज का वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपको एक सजेशन दूंगा। जो भी Students हैं हमारी वीडियो को देख रहे हैं, जो भी हमारे व्यूवर्स हैं हमारी वीडियोस को देखते हैं, ठीक है, हमें फॉलो करते हैं, हमें सब्सक्राइब करते हैं, तो उनके लिए सजेशन ये रहेगा कि आपको करना क्या है। अगर आप MA History स्टडी कर रहे हो तो हमारे The E Nub channel के प्लेलिस्ट में जाओ, जो भी आपका सब्जेक्ट है, चाहे आप फर्स्ट ईयर में हो चाहे सेकंड ईयर में हो, हर एक सब्जेक्ट की लास्ट फाइव ईयर की वीडियोस मैंने बना रखी है, उस वीडियो को जरूर देखिए। mhi 08 की जो वीडियो है वो भी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है। कुछ जो क्वेश्चन पेपर छूट गए थे, जो पीछे एग्जाम हुए उनके नहीं हुए थे, तो उनको मैं सिंगल कवर करने वाला हूं। तो आज की इस वीडियो के अंदर में दिसंबर 2022 के क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करेंगे। देखो, लास्ट फाइव ईयर के क्वेश्चन पेपर को अगर आप सॉल्व करते हो तो सबसे बड़ा अचीवमेंट क्या होगा उसके अंदर में, आपका जो सिलेबस है नाइन्टी परसेंट कवर हो जाएगा। एक सबसे बड़ी विडंबना क्या होती है, IGNOU के अंदर में आप पढ़ रहे हैं, मैं भी IGNOU से ही पढ़ा हूँ, मैं भी IGNOU का स्टूडेंट हूँ, तो सबसे बड़ी विडंबना क्या होती है कि IGNOU के स्टूडेंट के लिए कि उसको एक क्लासेस प्रॉपर नहीं मिल पाती, एक प्रॉपर गाइडेंस नहीं मिल पाती है, कैसे स्टडी करना है, क्या सिलेबस है, किस तरह से सिलेबस को हम कवर कर सकते हैं, किस टॉपिक पर हमें ज़्यादा फोकस करना चाहिए, इसके बारे में आइडिया नहीं मिल पाता है। तो इसके लिए आप सेल्फ स्टडी, जब आप सेल्फ मेड के तौर पर वर्क करते हो ना, जब अपने आप को ही बनाने के लिए आप खुद वर्क करते हो, तो वहाँ पर क्वेश्चन पेपर एक बहुत बड़ा रोल प्ले करता है, ठीक है। तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा क्या करना है, लास्ट ईयर के क्वेश्चन पेपर को स्टडी करना है, लास्ट पाँच साल दस साल जितने भी कर सको उसको स्टडी करना है। और उससे भी बेटर क्या है कि आप The E Nub पे जाओ, वहाँ पे पाँच साल के क्वेश्चन पेपर की प्रॉपर वीडियोस बनी हुई है, सॉल्व करके दो दो ढाई ढाई घंटे की, तो आप उसको देखो, उससे आपका सिलेबस कम समय में जल्दी कवर कर पाओगे, क्योंकि एग्जाम के लिए भी आपके पास कम टाइम है। चलिए अब आज का क्वेश्चन पेपर को हम स्टार्ट करते हैं, आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना समय गवाए हुए।
तो दोस्तों ये mhi 08 का क्वेश्चन पेपर है दिसंबर 2022 का। जब भी दिसंबर में एग्जाम हुआ था, अभी अप्रैल चल रहा है और जून में फिर से एग्जाम आने वाला है। तो सबसे पहले इसी क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करते हैं और कुछ और क्वेश्चन पेपर को भी हम सॉल्व करेंगे। तो ये क्वेश्चन पेपर आपके सामने है, टोटल सात पेजेस इसके अंदर में mhi 08 है। जो आपके बुक का नाम देखोगे तो history of ecology and environment in India करके ये आपका नाम है। इसके अंदर में हमें पढ़ना क्या है, नॉर्मली किसके बेसिस पे क्वेश्चन पूछे जाएंगे, तो History of Ecology के ऊपर में जो पर्यावरण परिस्थिति होती है, किस तरह से इन्वायरमेंट के अंदर में चीज़ें चेंजेस हो रही हैं, क्या चेंजेस आते हैं, क्या कारण होता है, किस तरह से बनता चला जाता है, समय के साथ में क्या परिवर्तन हुआ, उसके बारे में सारे क्वेश्चंस यहाँ पर बनकर आते हैं। एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ इस क्वेश्चन पेपर के बारे में, अभी किसी भी क्वेश्चन पेपर के बारे में आपको हमेशा याद रखना है कि तीन घंटे का टाइम लिमिट होता है, हंड्रेड नंबर का क्वेश्चन पेपर आता है, टोटल सौ नंबर होते हैं, पांच क्वेश्चन करने होते हैं, पर क्वेश्चन बीस नंबर के होते हैं। एक क्वेश्चन सॉल्व करो प्रॉपर तरीके से बीस नंबर मिलेंगे। और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ जो आपको हमेशा याद रखना है, आप टैटू करवा सकते हो इसको, ये करके चल लो आप, ठीक है। पाँच सौ वर्ड के अंदर में ही आपको आंसर अपना कंप्लीट करना है। कई बार क्या होता है, कोई क्वेश्चन वीडियो मैंने डाला, क्वेश्चन Students पुटअप करते हैं कि सर आ, कितने पेज में लिखूँ इस क्वेश्चन का आंसर, कितने पेज में लिखूंगा तो नंबर प्रॉपर मिल जाएंगे। तो यहाँ पे आप भूल जाओ, आप पहली के बच्चे नहीं हो, पहली दूसरी क्लास में बच्चे नहीं हो, आप एमए कर रहे हो, आपको ये समझ में आना चाहिए कि 500 वर्ड मतलब 500 वर्ड, ठीक है। 500 वर्ड में लिखोगे, प्रॉपर तरीके से एक्सप्लेन करोगे तो आपको नंबर मिलेंगे। क्या एक्सप्लेन होना चाहिए, कैसे होना चाहिए, उस वीडियो के अंदर में आपको समझ में आएगा। चलिए हम अपना वीडियो यहाँ पे स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे जो हिंदी सेक्शन के अंदर में आ जाते हैं, क्योंकि यहाँ पे आपको बहुत सारे जो Students हैं वो हिंदी के ही हैं, तो यहाँ से हम स्टार्ट करते हैं। नॉर्मल यही सेम चीज़ें दे रखा है। तो हमारा जो पहला क्वेश्चन इस क्वेश्चन पेपर का है, पूछा जाता है कि पूर्व पाषाण तथा मध्य पाषाण जो संस्कृतियां हैं उनके अंदर प्राकृतिक और मानव के जो परस्पर संबंध हैं, परस्पर अंतःक्रियाएं जो होती हैं, उसकी प्रमुख विशेषताओं के बारे में चर्चा करने के लिए यहाँ पे क्वेश्चन आ जाता है। इस वाले क्वेश्चन को जो आपका mhi 08 है, लेसन वन, मैंने कल ही वीडियो डाला था, उसके अंदर मैंने ये वाला क्वेश्चन बहुत अच्छे से समझाया था, ठीक है। तो इस क्वेश्चन के अंदर में पूछा क्या जा रहा है कि जो पाषाण काल का जो टाइम पीरियड चल रहा है और मध्य पाषाण काल का जो टाइम पीरियड चल रहा है, उसके टाइम पीरियड में मानव और प्रकृति का संबंध किस प्रकार का है। कल मैंने सिंपल में यही बताया था, पर आज के इस क्वेश्चन में थोड़ा सा घुमा दिया गया है। अगर बच्चे को नहीं समझ में आया, नहीं पढ़ा है सही से, उसने नहीं फोकस किया चीज़ों पर, नहीं समझ में आ रहा है, तो फिर वो क्वेश्चन को सॉल्व नहीं कर पाएगा। यहाँ पे क्वेश्चन को चेंज क्या क्या है, यहाँ पे क्वेश्चन में पूछ रहा है मध्य परस्पर अंतःक्रिया, कि आपस में जो मिडाइवल में जो परस्पर में जो एक अंतःक्रिया होती है ना, लेन देन जो भी चीज़ें हो रही है वो किस प्रकार की है, उसकी विशेषता क्या है। मेनली पूछ यही रहा है कि प्राकृतिक और मानव का अंतर संबंध क्या है, किस तरह का रिलेशन है। रिलेशन में ही होता है ना लेन देन, आप क्या ऐसी अननोन व्यक्ति से तो लेन देन नहीं करोगे ना, किस तरह का रिलेशन है प्रकृति और मानव का, वो यहाँ पे पूछ रहा है। हम मेरा पूरा फोकस यहाँ पे ये रहेगा इस वीडियो के अंदर में कि आपको क्वेश्चंस को अच्छे से एक्सप्लेन करूँ, क्वेश्चंस को आपको अच्छे से समझा सकूँ, जो पॉइंट्स बताऊँ वो आपके समझ में आए, जिससे आप इजीली आंसर लिख पाओ। अब देखो, जब हम बात करते हैं पूरा पाषाण काल, तो पूरा पाषाण काल है क्या, जहां पर पुराने पत्थरों का उपयोग करके औजार बनाए गए, जो भी उनके रोज़मर्रा जो जीवन व्यापन के लिए ज़रूरी चीज़ें थी, आवश्यकताएं थी, उसको पूर्ति करने के लिए औजारों प्रकृति पर निर्भर रहे, ठीक है, प्रकृति पे पूरी तरह से निर्भर रहे। और पूरा पाषाण काल के अंदर में पुराने पत्थरों का उपयोग किया गया। उसमें कमियां क्या थी कि जो स्टार्टिंग में पत्थर थे ना, वो सारे बड़े बड़े थे, ठीक है, उनको कैरी करना बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट होता था। बड़ा सा पत्थर लेकर अब मारने जा रहे हो शेर को, नहीं मार पाओगे ना, तो ये चीज़ें। पर जैसे जैसे समय के साथ परिवर्तन हुआ, मध्य पाषाण काल शुरू हुआ, तो उसमें क्या हुआ, औजार धीरे धीरे धारदार होने लगे, उसमें बहुत ज़्यादा शार्पनेस आ गई, एकदम धारदार होने लगे और छोटे होते चले गए, ठीक है, तो उसको कैरी करना ईजी हुआ। कल मैंने एग्जांपल दिया था टीवी का कि पहले बड़ा बड़ा टीवी आता था, ठीक है, अब धीरे धीरे एलईडी टीवी आ गए, फ़ोन में टीवी आ गया आपका, ठीक है। तो ये क्या है, समय के साथ में परिवर्तन होता चला गया। तो यहाँ पे सिर्फ यही पूछ रहा है कि किस तरह से परिवर्तन हुआ और मानव और प्रकृति का संबंध क्या है, ठीक है। तो देखो नॉर्मली जो मानव की जो डिपेंडेंसी है, पूरी तरह से निर्भरता है प्रकृति के ऊपर बेस्ड थी पूरा पाषाण काल, मध्य पाषाण काल के अंदर में, ठीक है। उनके जीवन व्यापन के लिए, जीवन व्यापन मतलब क्या, रोजमर्रा के जीवन के लिए कि किस तरह से वो जिंदगी जिएंगे, बच्चों को कैसे पालेंगे, उन सभी चीज़ों के लिए क्या था कि वो पूरी तरह से प्रकृति पर निर्भर थे, ठीक है, निर्भर थे। क्यों निर्भर थे? तो भैया अगर शिकार करना है तो शिकार किस पे करोगे, बाहर जाके करोगे, प्रकृति का ही करोगे ना शिकार, जो भी जानवर है उनका शिकार करोगे, ठीक है। पेड़ पौधे से कंदमूल के फल इकट्ठे करके खाना है, कुछ और फल फूल को इकट्ठा करके खाना है, तो किस पे डिपेंडेंसी थी, वो प्रकृति पे डिपेंडेंसी थी। अगर मान लो फल फूल हुए नहीं तो खाओगे क्या, ठीक है। तो ये भी चीज़ यहाँ पे आ जाता है। साथ साथ में जो शारीरिक विकास, मानव विकास नहीं माना गया, ठीक है। देखो शरीर का विकसित होना, कई बार क्या होता है, बच्चे आज के समय में वो घोड़े घोड़े से बन जाते हैं बड़े बड़े, ठीक है, पच्चीस साल छब्बीस साल के हो जाते हैं, और उनको जो नॉलेज ऑफ चीज़ें हैं उनको कुछ पता ही नहीं है कि क्या चीज़ें सोसाइटी में होना चाहिए, ठीक है। जो विकसित होना चाहिए ना, मानसिक तौर पे विकसित होना चाहिए, वो नहीं होना चाहिए, पर शारीरिक तौर पे विकसित हो जाते हैं। तो यहाँ पे कई सारे इतिहासकार ने इस पॉइंट को भी पॉइंट आउट किया कि शारीरिक तौर पर विकसित होना मानव विकास नहीं माना जा सकता, ये भी यहाँ पे बोला गया। पत्थरों का, औजारों का प्रमुख तौर पे उपयोग किया गया, ठीक है। यहाँ पे जो मूल औजार पाषाण काल के अंदर में देखे गए, बड़े बड़े पत्थरों के देखे गए, जिसका मतलब एक तरह से मान लो भोथर जिसे हम कहते हैं, मतलब एक तरह से ना डम औजार थे। डम औजार मतलब क्या, जिसका उपयोग उतना ज़्यादा नहीं किया जा सका, पर उस टाइम पे वही था तो उसी का उपयोग किया गया। मध्यकाल में क्या हुआ, सल्क औजारों का उपयोग किया गया। सल्क औजार क्या होते हैं, तो सल्क औजार मतलब धारदार, जो छोटे हो सकते हैं, धारदार हो सकते हैं, उसको सल्क औजार कहते हैं, फल्क औजार कहते हैं। फल्क मतलब क्या होता है, जिसके किनारे पे बहुत ज़्यादा तेज धार बनी होती है उसको फल्क कहते हैं, और सल्क मतलब छोटे छोटे औजारों का उपयोग, ठीक है। वहाँ पे जो सबसे जो महत्वपूर्ण चीज़ देखने के लिए मिलती है, कुल्हाड़ी का उपयोग। कुल्हाड़ी का उपयोग किस लिए किया जाता था, लकड़ी को चीरने के लिए, पेड़ों को काटने के लिए, ठीक है। ये सबसे महत्वपूर्ण तरीके से उपयोग किया जाने लगा। और धीरे धीरे ये नहीं था कि पत्थरों पे ही, पत्थरों का ही औजार बना रहे, किस तरह का औजार बनाया लगा, जाने लगा, तो जानवरों के हड्डियों का, ठीक है, हड्डी, हड्डियों का औजार बनाया जाने लगा।
हड्डियों के साथ साथ में जैसे जानवरों की सींग हुआ करती थी, सींग, उनके औजार बनाए जाने लगे, ठीक है, बांसों का उपयोग किया जाने लगा, लकड़ियों का उपयोग किया जाने लगा। तो अलग अलग तरीके से उपयोग करके जो प्राकृतिक की चीज़ें थी उनका उपयोग करके औजार के तौर पे उपयोग किया जाने लगा। तकनीकी विकास हो रहा था समय के साथ में, इनके अंदर में तकनीकी विकास हो रहा था, ठीक है। जो कुशल निर्माण के साथ साथ में इनके दक्षता आ रही थी, एक इसके अंदर में जो चीज़ें होती ना, एक तरह से ग्रेजुएट होते जा रहे थे, ठीक है, इनको डिग्री मिलती जा रही थी कि इस तरीके से ये औजार बन सकता है, दोबारा ये इजीली बना सकते हैं। तो मतलब इनको नॉलेज पूरा आ रहा था औजार बनाने के अंदर में, कुशल उपकरण बनाने के लिए, ठीक है, और आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए इनकी पूरी तरह से डिपेंडेंसी प्रकृति पर निर्भर थी। पूरा पाषाण, मध्य पाषाण के अंदर में तो हम यही देखते हैं कि प्रकृति के ऊपर में पूरी तरह से मानव निर्भर था, पर धीरे धीरे जब आप नवपाषाण की ओर बढ़ते हो तो वहाँ से नवपाषाण की बढ़ लो, उत्तर पूरा पाषाण काल की ओर बढ़ लो, तो वहाँ पे क्या होता है, धीरे धीरे प्रकृति की ओर पे निर्भरता कम होती चली जाती है, औजारों की ओर बढ़ते हैं और अलग अलग क्षेत्रों में लोग काम करना शुरू कर देते हैं। अब देखो यहाँ पे एक क्वेश्चन ये भी रहता है कि प्रकृति पर निर्भरता किस प्रकार की। अब देखो एक जगह पे एक प्रॉपर मान लो एक पूरे भारत के अंदर में सौ ही लोग रहते हैं, हंड्रेड लोग रहते हैं, और हंड्रेड के हंड्रेड लोगों का सबका एक ही काम है, शिकार करना, कंदमूल के फल इकट्ठा करना, उसको खाना पीना, उसी तरह से जीवन यापन करना। तो इसमें क्या हुआ, सभी की डिपेंडेंसी क्या हुई, आ, उस पर डिपेंड हो गई, प्रकृति पर निर्भर हो गई। शेयर मार्केट के जो अगर कोई स्टूडेंट है जो शेयर मार्केट के बारे में जानता है थोड़ा सा भी, तो उसको पता होगा कि शेयर मार्केट के अंदर में कहा जाता है कि अगर आप पचास हज़ार रुपये या कितने भी रुपए आप इन्वेस्टमेंट कर रहे हो तो कभी भी हमें एक सेट सेक्टर में इन्वेस्टमेंट नहीं करना होता है, ठीक है। अपने पोर्टफोलियो को डाइवर्सिटी डाइवर डाइवर्सिटी कर, कर करना होता है, जिसमें अलग अलग विभिन्नताएं हों, अलग अलग शेयर शेयर को हमें लेना चाहिए, अलग अलग कंपनियों को लेना चाहिए। रीज़न क्या होता है कि अगर एक कंपनी गिरी तो आपका जो नुकसान होना वो उस तरीके से ना हो कि पूरा एक ही तरफ जा रहा है, ठीक है। अलग अलग कंपनी तो कोई प्रॉफिट में भी होगा, अलग अलग सेक्टर की कंपनियों को लेना चाहिए, ये चीज़ें होता है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या था कि अगर सौ लोग भारत में रहे तो सभी का पेशा क्या था कि प्रकृति पर निर्भर होकर उसी तरीके से जीवन यापन करना। पर धीरे धीरे जब उत्तर काल में आते हैं, जब आप नवपाषाण काल में आते हैं, तो लोग क्या होते हैं यहाँ पे बढ़ते चले जाते हैं। कोई पशुपालन कर रहा है, कोई खेती कर रहा है, ठीक है, कोई औजार बना रहा है, कोई शिल्प का काम कर रहा है, ठीक है, कोई बड़ी है, कोई लोहार है, कुछ अलग अलग काम में करते चले गए। तो वहाँ पे प्राकृतिक अगर कभी नुकसान भी हो रहा है तो उस पर किसी एक का नुकसान नहीं होता था, ठीक है, एक का नुकसान हुआ बाकी सब अपना एडजस्ट कर लेते थे, उसके कारण से क्या इकोनॉमी चलती थी, ठीक है। तो इस तरीके से हम यहाँ पर प्राकृतिक की निर्भरता के बारे में बात करते हैं और अंतःक्रियाओं के बारे में यहाँ पे हम डिस्कस करते हैं, ठीक है। समझ में आता है पहला क्वेश्चन? I hope so यहाँ पे कोई डाउट नहीं होगा पहले क्वेश्चन के अंदर में। इसकी वीडियो मैंने पहले भी डाली थी, ठीक है, जिसको आपको उसको देखोगे तो वो भी समझ में आ जाएगा। और एक सजेशन यहाँ पे मैं वापस से रिपीट करूँगा कि ये सिर्फ एक ईयर की वीडियो है, ठीक है। अगर आपको अच्छे नंबर के लिए प्रिपेयर कर रहे हो तो आपको लास्ट फाइव ईयर की वीडियोस को भी देखना है। MHI 08 के प्लेलिस्ट में जाओ, वहाँ पे लास्ट फाइव ईयर के क्वेश्चन पेपर की वीडियोस मिलेगी, उसको देखो। और भी सारे जो सिलेबस है आपके सब्जेक्ट हैं उनकी वीडियो मिल जाएगी वहाँ पर, तो उनको भी देखो उनके प्लेलिस्ट के अंदर में जाकर।
यहाँ पे हमारा सेकंड क्वेश्चन आता है, नवपाषाण क्रांति से क्या तात्पर्य है। अब नवपाषाण क्रांति होता क्या है, तो देखो कृषि के आगमन के साथ में मानव प्रकृति संबंधों में महत्वपूर्ण बदलाव आते हैं। जैसे जैसे कृषि की शुरुआत हो जाती है, नवपाषाण क्रांति मतलब क्या, एक ऐसा टाइम पीरियड जहां पर जो मानव था वो कृषि की ओर अग्रसर होने लगा, कृषि करने लगा। मानव द्वारा कृषि के लिए आविष्कारों को अपनाया गया, ठीक है, अलग अलग तरह के आविष्कार किए गए, उसको अपनाना अपनाया जाने लगा। नवपाषाण युग के अंदर में जो आरंभ में था, जो मानव जीवन था, ठीक है, उसके अंदर में बहुत ज़्यादा बदलाव आते हैं। <clears throat> मानव जीवन के अंदर में बदलाव आते हैं। नवपाषाण कालीन में जो उपकरण थे वो तकनीकी तौर पे विकसित थे, धीरे धीरे विकसित होते चले गए। पहले जैसे आप देखोगे पूरा पाषाण काल में जो मैंने बताया अभी पिछले वाले क्वेश्चन के अंदर में कि औजार बहुत ज़्यादा बड़े बड़े थे, पर मध्यकाल के अंदर में क्या आया कि औजार छोटे होते चले गए। तो नवपाषाण काल के अंदर में और ज़्यादा विकसित हुआ, अलग अलग तरह के औजार आए, अलग अलग तरह के तकनीक आए, उनका उपयोग कृषि के लिए किया जाने लगा। तकनीक के अंदर में तकनीक के अंदर में परिवर्तन जिस प्रकार से हो रहा था, जैसे पूरा पाषाण काल में बड़े औजार थे, ठीक है, जो औजारों का जो साइज था वो बड़े थे, ठीक है, उसके कारण से क्या था, उसका उपयोग करना मुश्किल था। पर धीरे धीरे जैसे जैसे साइज जो था, ठीक है, वो छोटा होता जा रहा था, साइज छोटा होने के कारण से, धारदार होने के कारण से उसका उपयोग संभव हो सका। और तकनीक में परिवर्तन के कारण से कृषि को, कृषि का जो पूरा युग था वो क्रांतिकारी युग के तौर पे देखा गया, और जो नवपाषाण काल था उसको क्रांति काल के तौर पे भी देखा गया, ठीक है। इसी कारण से इस क्वेश्चन के अंदर में नवपाषाण क्रांति कहा गया है, ठीक है। कई बार ना यहाँ पे क्वेश्चन बनकर आ गया नवपाषाण क्रांति, अब बोलेंगे कि सर हमने तो बुक में पढ़ा था नवपाषाण काल, और यहाँ पे नवपाषाण क्रांति आ रहा है, क्रांति मतलब कुछ और होगा, यहाँ पे आंसर नहीं लिखना। तो थोड़ा सा आपको अपना दिमाग भी यूज़ करना है, इसलिए मैं बार बार कह रहा हूँ यहाँ पर कि क्वेश्चन पेपर को स्टडी करने से हमें मिलता क्या है, तो हमें क्वेश्चन पूछने का पैटर्न समझ में आता है कि किस तरीके से क्वेश्चन पूछ सकता है, एक क्वेश्चन को कितने तरीके से पूछा जा सकता है, ठीक है। तो ये अगर यहाँ पे ना कृषि क्रांति के तौर पे भी आ जाता ना, कृषि क्रांति बताओ तो पता चला आप ना जो हमारे जो प्राइम मिनिस्टर थे, ठीक है, जिन्होंने जय जवान जय किसान का नारा लगाया था, कौन थे, ठीक है, उसको कमेंट करके आंसर बताइएगा, ठीक है। तो आप कहीं पता चला कृषि क्रांति पूछे तो आप वहाँ का डाल दो कि जय जवान जय किसान का नारा लगाया था, वहाँ पे कृषि क्रांति हुई थी, हरित क्रांति हुई थी, वो डाल दो। तो भाई नवपाषाण के बारे में ही पूछ रहा है वहाँ पे नवपाषाण, क्योंकि आपके चैप्टर का जो टाइम लाइन है ना उसको भी देख के चलना है, टाइम ऑफ फ्रेम को देख के चलना है कि किस फ्रेम के अंदर में, किस टाइम ऑफ फ्रेम के अंदर में क्वेश्चन पुटअप किए जा सकते हैं। यहाँ पर हरित क्रांति जैसी टॉपिक्स आ ही नहीं सकते, तो उसके बारे में आपको कभी नहीं लिखना है अगर क्वेश्चन के अंदर में कृषि क्रांति भी पूछ लिया जाए तो भी, ठीक है। तकनीकी परिवर्तन के साथ साथ में कृषि युग क्रांति युग के तौर पे देखा गया, उसको नवपाषाण क्रांति के तौर पे देखा गया। मानव द्वारा जो थे जौ, चावल, गेहूं आदि फसलों का उत्पादन किया जाना शुरू किया गया, ठीक है। मानव द्वारा जो पर्यावरण के ऊपर में जो थे ना बीच में संबंध, वो धीरे धीरे बढ़ते चले गए, पर्यावरण और मानव के संबंध बढ़ते चले गए। किस तरह से? क्योंकि अब देखो कृषि कर रहे हो तो कृषि के ऊपर में भी तो पर्यावरण के ऊपर में ही डिपेंडेंसी हो गई ना, कि बारिश होगी, खेती के लिए बीज होगा, ये सारी अलग अलग तरह की चीज़ें के ऊपर निर्भरता बढ़ती चली गई। पाषाण शिल्प उपकरणों का परिवर्तन आया, जो शिल्प उपकरण थे, जो पत्थरों के औजार थे, उसके अंदर में धीरे धीरे परिवर्तन आना शुरू हुआ। मानव विकास के लिए अवस्था में परिवर्तन, जो मानव विकास की अवस्था थी, जो स्टेज था, उसके अंदर में धीरे धीरे परिवर्तन हुआ। गोल्डन चाइल्ड एक इतिहासकार है, ठीक है, उनके द्वारा कहा गया, एक गोल्डन चाइल्ड है, ठीक है, थोड़ा सा नाम याद रखना, गोल्डन चाइल्ड, गोल्डन चाइल्ड, ठीक है। उन्होंने ये कहा कि इस अवस्था के इस अव, गोल्डन चाइल्ड का ये मानना था कि जो पूरी अवस्था, जो पूरी स्टेज है जहाँ पर औजारों के अंदर में परिवर्तन आ रहा है, ठीक है, जो औजार थे सूक्ष्म रूप से विकसित होते जा रहे थे, मानव के जो प्रक्रिया था, जो उत्पादन की प्रक्रिया थी, उसके अंदर परिवर्तन आता है, कृषि की ओर अग्रसर हो रहा था। तो इस पूरे काल को उन्होंने नवपाषाण क्रांति के नाम से जान, नवपाषाण क्रांति कहा। पाषाण उपकरण तथा शिल्प का सीधा मानव के ऊपर प्रभाव पड़ रहा था, जो भी उपकरण था उसका सीधा डायरेक्टली इंपैक्ट मनुष्य के ऊपर में पड़ रहा था। भूमि जुताई की प्रक्रिया आसान हो गई थी, ठीक है, आसानी से खेतों को जोता जा सकता था। भोजन की आपूर्ति को बढ़ाने के लिए कृषि पर जोर दिया जा रहा था, क्योंकि धीरे धीरे जनसंख्या भी बढ़ रही थी। नंबर ऑफ पीपल, जनसंख्या भी तो बढ़ रही है ना, जनसंख्या बढ़ेगी तो क्या करना पड़ेगा भैया, आपको पैदावार तो बढ़ाना पड़ेगा, ठीक है। तो भूमि की और पैदावार कब बढ़ेगा, तो भूमि की जुताई होगा। जुताई कैसे होगा, तो अच्छे उपकरण होंगे। अच्छे उपकरण कहाँ से आएंगे, तो भैया अपने तकनीकी में परिवर्तन हुआ। तकनीकी में परिवर्तन कैसे हुआ, तो नई चीज़ों को अपनाकर परिवर्तन हुआ। तो ये पूरा चैन है, ठीक है, पूरा एक तरह से मान लो एक ब्लॉक चैन है, एक के अंदर में चेंजेस, दूसरे के ऊपर में इंपैक्ट, ठीक है। भोजन की आपूर्ति बढ़ाने के लिए क्या किया गया, कृषि पर जोर दिया गया। अनाज के बीजों को बोया जाने लगा, ठीक है। पहले स्टार्टिंग में क्या था, खेती तो करते नहीं था ना, लोगों को ज्ञान थोड़ा ना था कि खेती कर सकते हैं। धीरे धीरे बीजों को बोया जाने लगा, अलग अलग तरह के बीजों का उपयोग किया जाने लगा, ठीक है। उसके कारण से कृषि का उनको अनुभव होता है और वहां से करते हैं। पत्थर की कुल्हाड़ियों से पेड़ों को काटना, ठीक है, पेड़ों को काटना, लकड़ियों को चीरना, भूमि को साफ करना। भूमि को साफ करने का मकसद क्या, जैसे अब जनसंख्या बढ़ रही है तो जनसंख्या बढ़ रही है तो लोग भी तो रहेंगे ना कहीं ना कहीं, कहाँ रहेंगे, पेड़ पे रहेंगे क्या? तो उसके लिए क्या किया गया, पेड़ों को काटा गया, ठीक है। पेड़ को काटेंगे तो ज़मीन क्लियर होगी, वहाँ पे घर बना सकेंगे, वहाँ पे रह सकेंगे। आज आप जिस जगह पे भी रहते हो, अगर मैं दिल्ली में रह रहा हूँ, जिस जगह पे मैं रहता हूँ, आज से पंद्रह बीस साल पहले यहाँ पे खेती होती थी, यहाँ पे पालक और अलग अलग तरह की फसलें उगाई जाती थी। पर आज के समय में यहाँ पे पूरी तरह से कॉलोनी विकसित हो चुकी है, कॉन्क्रीट कह सकते हो यहाँ पे, मतलब जो पत्थरों की खेती है एक तरह से आप ये कह सकते हो, ठीक है। तो जिस जगह पे भी आप रहते हो, आज से पचास साल साठ साल पहले वहाँ पे पेड़ पौधे खेती होती, कुछ ना कुछ तो होता ही होगा, ठीक है। पर समय के साथ में उसमें परिवर्तन आया। तो सेम चीज़ ये कि लोगों को रहने के लिए भूमि को साफ किया जाने लगा, तो ये यहाँ पे नवपाषाण क्रांति के तौर पे इसको देखा गया। समझ में आता है सेकंड क्वेश्चन। थर्ड क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है हमारा थर्ड वाला, जल अधिकार और उनके पर्यावरण महत्व के संक्षिप्त में चर्चा कीजिए। अब जल अधिकार होता क्या है, जलों के ऊपर में जो पानी है उसके ऊपर में किसका अधिकार है? भाई किसी का अधिकार नहीं है। कहते हैं ना कि जल, हवा, पानी, जल किसी के बाप का नहीं, ठीक है, सबका अधिकार है। पर ये चीज़ें गलत हैं। जिस युग में हम रह रहे हैं, दिल्ली में हम रह रहे हैं, दिल्ली के अंदर में जब विंटर सीजन स्टार्ट होता है, जब दिवाली के बाद से आप ये मान के चलते हो दिल्ली एक गैस चैम्बर के रूप में बदल जाता है, ठीक है, पूरी तरह से गैस चैम्बर बन जाता है दिल्ली। दिल्ली का जो भी स्टूडेंट होगा या जो न्यूज़ देखता होगा उसको पता होगा दिल्ली गैस चैम्बर में बदल जाता है।
ठीक है, उस समय पे क्या होता है, अलग अलग कंपनियों के टीवी पे ऐड आते हैं, ठीक है, जो एयर प्योरीफायर बेचते हैं। एयर प्योरीफायर मतलब क्या, वो हवा को बेच रहे हैं। पहले क्या कहा जाता था कि हवा, पानी, जल किसी का बाप का है क्या, पर वो देखो वहाँ पे एयर प्योरीफायर जो है वो हवा बेच रहा है ना, एक तरह से साफ हवा बेचने की गारंटी दे रहा है, ठीक है, तो वो क्या हवा को भी बेच रहा है। जल, आपके घर पे बिसलेरी वाली बोतल आती होगी, ठीक है, जिस बीस रुपए की पच्चीस रुपए की जो फिल्टर वाली बोतल बेचते हैं हमारे घर पे, तो उसी को यूज़ करते हैं, ठीक है। स्टार्टिंग में कहा गया कि जल किसी के बाप का नहीं, उस पर सबका अधिकार है, जल पिलाओ। एक गाना भी आता था, कभी प्यासे को पानी नहीं पिलाया, पर यहाँ पे देखो चीज़ें बदल गई हैं। आज के समय में पानी, हवा ये बहुत कीमती है। आप सोना चांदी किसी को दे सकते हो बट ये नहीं दे सकते। तो यहाँ पे हम जल अधिकारों की बात करने वाले हैं। तो जल पे किसका अधिकार है? किसी का अधिकार नहीं है, ये ऐसा कहना गलत है। तो यहाँ पे कहा जाता है कि मानव सभ्यता के विकास के लिए जल की जो आवश्यकता थी बहुत ज़्यादा थी, ठीक है। जल की अधिकार व्यापक तौर पर व्यवहारिक प्रयोग में बदलाव आता गया। धीरे धीरे जब जल के ऊपर अधिकार जमाने लगे लगे लोग ना, तो जो व्यवहारिक परिवर्तन था, व्यवहारिक परिवर्तन क्या, जैसे मान लो मेरा म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग है आपके साथ में कि ये चीज़ें इस तरह से है, पर जब मैं उसके ऊपर मैं अधिकार दिखा रहा हूँ कि ये मेरा है, जहाँ पे मैं वर्ड यूज़ कर रहा हूँ that is my, that is I I am owner of that thing, whatever whatever the goods, ठीक है, उसके ऊपर जब हम अधिकार दिखाते हैं, जब उसके ऊपर अपना अधिपत घोषित करते हैं, तो क्या होता है, जो म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग है उसके अंदर में परिवर्तन आता है, व्यवहारिक प्रयोग के अंदर में परिवर्तन आता है, बदलाव आता है, ठीक है। कोई चीज़ है, कोई पेन है, मैंने बोला ये मेरा है, आप यूज़ कर रहे थे, मैंने जैसे मैंने बोला मेरा है, आपके अंदर में दिल में ठेस आएगा कि यार इसका है, चलो अगली बार से हम कुछ और ले लेंगे, कुछ और यूज़ कर लेंगे, अगली बार से मांगेंगे नहीं इस पर्सन से, ठीक है। तो इस तरह से चलता है, या फिर लड़ाई होगा, कॉन्फ्लिक्ट होगा, ठीक है। तो ये चीज़ें, तो जल के ऊपर में अधिकार क्या करता है, व्यापक व्यवहारिक प्रयोग में परिवर्तन लाने का काम किया, ठीक है। तालाब, जलाशय जलाशय के द्वारा निर्मित किए जाते थे स्टार्टिंग टाइम में, ठीक है। इनका प्रयोग कृषक और आम लोगों द्वारा किया जाता था, पर समय के साथ में इसमें भी बदलाव आया, ठीक है। पहले क्या होता था कि जल का उपयोग के लिए तालाब बनाए गए, नहर बनाए गए, कुएं बनाए गए, और उसका उपयोग सभी के लिए फ्री होता था कि जो मर्जी यूज़ करो। पर समय के साथ में इसमें परिवर्तन क्या आता है, इसके लिए उपकर दिया जाने लगा। उपकर एक तरह से मान लो टैक्स दिया जाने लगा कि टैक्स दोगे तब आप यूज़ कर पाओगे, ठीक है। उपकर दिया जाने लगा, दिया जाने लगा क्या, लिया जाने लगा, उनसे वसूल किया जाता था, उपकर जिसे हम बोलते हैं। धीरे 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 इसके अंदर में जनसंख्या के में वृद्धि होती है, साथ साथ में बढ़ती चली जाती है जनसंख्या। अब देखो जनसंख्या अगर बढ़ रही है, जनसंख्या के अंदर में परिवर्तन आ रहा है, जनसंख्या अगर बढ़ रही है तो उसके अंदर में क्या होगा कि जनसंख्या अगर बढ़ रही है तो उसका उपयोग मतलब डिमांड भी तो बढ़ेगा ना। लोग ज़्यादा हो गए, पानी कम है, पानी तो उतनी ही संख्या में है, पानी तो बढ़ नहीं रहा, पानी तो है नहीं कि वो अपने बच्चे पैदा कर रहा है फिर उसके बच्चे पैदा कर रहा है, ऐसा तो है नहीं, पानी तो उतना ही है, जल तो उतना ही है, पर लोग बढ़ते चले जा रहे हैं, तो इसकी खींचातानी और ज़्यादा बढ़ती चली चली जाती है। जल की उपलब्धता अत्यधिक मांग की वृद्धि का कारण बनती है, ठीक है। जितनी ज़्यादा मांग उतनी ज़्यादा उतनी कम उपलब्धता रहती है, ठीक है। दो सौ से अधिक देशों के द्वारा राजनीतिक से हटकर, ठीक है, राजनीतिक पॉलिटिक्स एंगल से हटकर जल के बंटवारे को लेकर बात की जा रही है। आज के समय में भी भारत पाकिस्तान को लेकर सिंधु सिंधु जो जल विवाद है, भारत से निकल के जो नदी जाती है, कई सारी नदियां जाती है पाकिस्तान में, उसको लेकर विवाद चल रहा है, ठीक है। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर हम उसके बारे में डिस्कस करते हैं कि किस तरह से जल विवाद है।
ये तो चलो मान लो एक पड़ोसी देश हो गया हमारा दुश्मन, एक तरह से हम पाकिस्तान को मान के चलते हैं, पड़ोसी देश है हमारा, ठीक है, उसका जल विवाद वो छोड़ दो। आप भारत के अंदर में कई सारे राज्य हैं जिनके बीच में आपस में कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है। नर्मदा जल विवाद है, ठीक है, हरियाणा से जो पानी निकल कर आती है, यमुना का जो पानी है, दिल्ली जल विवाद, उसको जो यमुना दिल्ली जल विवाद के तौर पर हम देखते हैं, ठीक है। हरियाणा कहता है कि हमारे पास पानी कम पड़ रहा है, दिल्ली कहता है हमें पानी नहीं दे रहा, ठीक है। इस तरह करके पता नहीं हज़ारों जल विवाद हैं, ठीक है, भारत के अंदर में भी, एक घर के अंदर में भी, ठीक है, गलियों के अंदर में जल विवाद होता है कि यार पानी उसने भर लिया, इसने नहीं भर लिया। दिल्ली के अंदर में एक टाइम पर होता था टैंकर से पानी आते थे, तो वहाँ पे अक्सर लड़ाई झगड़े की खबर आती थी, ठीक है। तो ये जल विवाद कितने बड़े स्तर पर, ये सोचने वाली बात है, ठीक है। ये देखो एक चीज़ और है, ये जो आपका बुक है mhi 08 का, वो बहुत इंटरेस्टिंग बुक है, आपको बहुत सारी नॉलेज देके जाता है अगर आप इस पर टाइम देते हो, ठीक है। और मैं एक चीज़ आपको और बताऊं तो ये जो बुक मैं आपको पढ़ा रहा हूँ ये मेरे पास था नहीं, सब्जेक्ट था नहीं, बट जब मैंने स्टार्टिंग में पढ़ाने के लिए एक बार लिया बुक तो बहुत इंटरेस्टिंग थी, बहुत ईजी और समझने वाली चीज़ें कि जो आपको पता होना चाहिए, हर एक व्यक्ति को पता होना चाहिए कि क्या चीज़ें चल रही है हमारी सोसाइटी में। इसके इस इस तरह के टॉपिक्स इसके अंदर में थे जिसके कारण से मुझे इंटरेस्ट आया, मैंने इसको पढ़ा और आपके लिए आज मैं पढ़ा रहा हूँ, ठीक है। तो जल संसाधनों के बीच में क्या प्रतिस्पर्धा चल रहा है, ठीक है, कंपटीशन चल रहा है, मुख्य रूप से राजनीतिक मुद्दा के तौर पे बनता जा रहा है जा रहा है। विश्व में जल की जो है अल्पता है, मतलब कमी है आज के समय में जो देखा जा रहा है। एक समय पे जो बोला जाता है, कई सारे इतिहासकार हैं, कई सारे जो राजनीतिक विशेषज्ञ हैं, जो पॉलिटिकल गुरु हैं, जो भविष्य वक्ता हैं, आज के समय में कहते हैं कि जो अगला विश्व युद्ध होगा वो जल के बंटवारे को लेकर होगा, जल को लेकर होगा, ये कहा जाता है। अगला त्राहिमाम जो मचेगा विश्व के अंदर में वो जल को लेकर मचेगा, ये कहा जाता है, ठीक है। तो जल अधिकार, जहाँ पर किसी भी चीज़ के ऊपर में जब हम अधिकार घोषित करते हैं, अधिकार को हम रखते हैं कि ये चीज़ मेरा है, वहाँ पर कॉन्फ्लिक्ट होना बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। कॉन्फ्लिक्ट होना ही होना है, ये तय है। यहाँ पे पूछता है पर्यावरण का महत्व क्या है। अब देखो पर्यावरण का महत्व क्या है, जल अधिकार और पर्यावरण का महत्व। पर्यावरण तो इंपॉर्टेंट है ना भाई, अगर जल पर्यावरण से ही आ रहा है हम उसको दूषित ना करें, ठीक है। क्या रोल है, किस तरह से पर्यावरण हमें जल दे रहा है, उसको बस यहाँ पे एक्सप्लेन करोगे आप अच्छे से, ठीक है। जो चीज़ें मैंने बताई वो आप बताओगे, ठीक है। इस इन चीज़ों के अंदर में मैंने बहुत सारी एक्स्ट्रा बातें भी करी हैं, तो आपको थोड़ा सा पढ़ना है अपनी बुक से, फिर आप उसको एक्सप्लेन करना है, ठीक है। समझ में आ रहा है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन अगला भी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे क्वेश्चन अगले में पूछता है हमारा कि धातु के उपयोग से मानव जीवन शैली के अंदर में क्या परिवर्तन आया, उनके जो पैटर्न था, पैटर्न जीवन शैली का पैटर्न मतलब क्या, किस तरह से वो अपना जीवन व्यापन करते हैं, ठीक है, उनके आमूल परिवर्तन के बारे में बताइए, क्या परिवर्तन था। अब देखो भैया, अब मेरे पास कोई औजार नहीं है, ठीक है, तो मैं क्या करूँ, किसके ऊपर भाई क्या कैसे खाना बनाऊँ, क्या करूँ, औजार चाहिए ना, सब्जी काटने के लिए चाकू तो चाहिए। तो क्या किया लोगों ने, स्टार्टिंग में पत्थरों का ही उपयोग किया, धीरे धीरे पत्थर के धीरे धीरे पत्थर से उपयोग करते करते तांबे के ऊपर आ गए, ठीक है, तांबे के ऊपर आ गए। तांबा तांबा का उपयोग करने लगे तो तांबा के अंदर में कमी थी भैया, वो थोड़ा लचीला था, ठीक है, उसको अलग अलग शेप में ढाल सकते थे पर वो लचीला था, तो वो पूरी तरह से सक्सेसफुल नहीं रहा, पर स्टार्टिंग में वो भी बहुत हेल्पफुल रहा, कुछ नहीं तो सही कुछ सही, ठीक है। ये फिर उसके अंदर में क्या किया गया, ताम, तांबा के अंदर में टीन को मिलाया गया, ठीक है, टीन एक पदार्थ होता है, टीन को मिलाया गया, ठीक है, तो इन दोनों के मिलन से जो पदार्थ बना वो बहुत ज़्यादा ठोस था, बहुत ज़्यादा उपयोगी था, जिसे हम कांस्य कहते हैं, ठीक है, कांस्य। जिसी इसी नाम के कारण से भारत जो मतलब एक जो पूरा परिवर्तन हम पढ़ते हैं ना, काल को पढ़ते हैं कि पूरा पाषाण काल, मध्य पाषाण काल, इसी वर्ड के कारण से हम कांस्य युग के तौर पर कहते हैं, जहाँ पे कांस्य का उपयोग किया गया। अब औजार जो बनाए जाते थे वो किसके बनाए जाते थे? कांस्य के बनाए जा रहे थे, लोहे के बाद में। अब इसके बाद एक अगला युग आता है, कांस्य भी उतना ज़्यादा सक्सेसफुल नहीं रहा, पर बहुत ज़्यादा हेल्पफुल और बहुत ज़्यादा परिवर्तनकारी काल के तौर पे देखा गया, जिसको हम कांस्य युग के तौर पे कहते हैं, जहाँ पे तांबा और टीन के मिश्रण से जो पदार्थ पैदा हुआ उसे हम कांस्य कहते हैं, और उन्हीं से औजार बनाया गया। औजार किस तरह से बनाया जाता था? तो उसको एक पैमाने पे, ठीक है, गर्म करके उसको पिघला कर एक तरह से वो अलग अलग सांचों में ढालकर औजार बनाया जाता था। अब इसके बाद आता है लोहे का उपयोग, ठीक है, यहाँ पे अब आ जाता है लोहे, जिसको कहते हैं एक तरह से ना आ, मास्टर स्टॉक, यहाँ से आप बोल के चल सकते हो। जब लोहे की खोज हुई, लोहे के बारे में लोगों को पता चला, जब उन्होंने लोहे का उपयोग किया तो किस तरीके से उसका उपयोग करके लोगों की ज़िंदगी संवर सकती है, क्या चीज़ें हो सकती है, वहाँ पे ये चीज़ें की जाने लगी, ठीक है। तो यहाँ पे इस तरीके से आप इसको बता सकते हो, पूरा एक टाइम सीरीज बता सकते हो कि क्या किस तरह से परिवर्तन आया। देखो अब आप दो इमेजिन करो, एक सिंपल सा एक व्यक्ति है जिसके पास हर तरह की सुविधा, हर तरह की टेक्नोलॉजी है, वो तांबे का यूज़ कर सकता है, कांसे का यूज़ कर, कर लिया उसने, लोहे का यूज़ किया, धीरे धीरे समय के साथ आगे बढ़ता है चला गया, पर दूसरा व्यक्ति नहीं है तो वो तो पीछे ही रह जाएगा ना। खेती करना है तो भैया खेती करने के लिए आपको हल की आवश्यकता है, हल क्या लकड़ वाला उतना सक्सेसफुल है नहीं, आप उतने अच्छी तरह जुताई नहीं कर सकते, तो आपने कांसे का यूज़ किया, कांसे वाला बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल था, कांसे से के बाद आपने लोहे का उपयोग किया, वो और भी ज़्यादा सक्सेसफुल था। दूसरे हथियार बनाने, वो कुछ और औजार बनाने, उसके लिए आप यूज़ कर सकते हो, ठीक है। तो इस तरीके से यहाँ पे ये चीज़ें रहती हैं। तो इसके अंदर में सिर्फ आपको धातु के उपयोग और मानव जीवन शैली के पैटर्न के अंदर में क्या परिवर्तन आया उसको बताना है, ठीक है। मैं अगर नॉर्मली अगर मेरे से पूछोगे इसका आंसर तो बहुत बड़ा आंसर है, मैं बताना चाहता हूँ, but time is going on, ठीक है, मुझे मेरे पास टाइम कम है और यहाँ पे चार क्वेश्चन हो चुके हैं, कुछ क्वेश्चन और कराने हैं, तो मैं फटाफट उन क्वेश्चन के ऊपर में भी चलूँ, ठीक है। पांचवा क्वेश्चन हम ड्रॉप करते हैं क्योंकि ये मल्टीपल वो एक तरह से टिप्पणी बेस्ड क्वेश्चन है और मुझे क्वेश्चन पसंद नहीं आते, तो इसको ड्रॉप करते हैं और छठे क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, ठीक है। छठा क्वेश्चन कहता है औद्योगिकरण ने किस प्रकार पर्यावरण की औपनिवेशिक धारणा को प्रभावित किया। औद्योगिकरण क्या मतलब इंडस्ट्रियलाइजेशन जो होता है, किस तरह से इंडस्ट्रियलाइजेशन ने औपनिवेशिक जो कॉलोनाइजेशन जो था, ब्रिटेन ने जैसे हमें उपनिवेश बनाया, हमें अपना गुलाम बनाया, उसकी धारणा को किस तरह से प्रभावित कर रहा था, दोनों एक दूसरे के ऊपर में किस तरह से इंपैक्ट डाल रहे थे, उसके बारे में हम बात करते हैं। देखो औद्योगिकरण की शुरुआत देखी जाती है उन्नीसवीं शताब्दी से, कि उन्नीसवीं शताब्दी से औद्योगिकरण की शुरुआत हुई। वहीं पर उसी टाइम पीरियड के आसपास में साथ ही साथ उपनिवेश किंगकरण का जो भी टाइम पीरियड था वो भी सेम ही माना जाता है, ठीक है। उपनिवेश का जो टाइम पीरियड था वो भी सेम ही मान के चलते हैं। भारत ब्रिटेन का उपनिवेश बना, ठीक है। भारत ब्रिटेन का उपनिवेश बनने के साथ साथ में क्या हुआ कि भारत के ऊपर में औपनिवेशिक व्यवस्था का प्रभाव सीधा उल्टा डायरेक्टली इनडायरेक्टली पड़ता था, ठीक है, पड़ता जा रहा था।
ब्रिटिश सरकार के द्वारा औद्योगिक ज़रूरतों के लिए, ठीक है, जो भी उनकी औद्योगिक ज़रूरत है, क्योंकि देखो एक ऐसा टाइम पीरियड आ गया उन्नीसवीं शताब्दी में जहाँ पे बड़ी बड़ी फैक्ट्रियाँ खुलने लगी, बड़ी बड़ी जो मशीनें बनने लगी, ठीक है, अलग अलग तरह की चीज़ों के ऊपर में लोगों की निर्भरता जाने लगी, जागरूक होने लगी, ठीक है। तो अब उन, उनकी ज़रूरतों को पूरी करने के लिए ब्रिटिश सरकार ने क्या किया, भारत की ओर देखा और भारत के औद्योगिक अपनी ज़रूरतों को पूरा करने के लिए भारत के जंगलों के ऊपर में उन्होंने आए, मतलब उनके पर्यावरण, भारत के पर्यावरण के ऊपर में आए। किस तरह से आए, तो भारत के जो जंग, जंगल थे, जो वन था, उनका दोहन करना स्टार्ट किया, उनको काटना स्टार्ट किया। अब लकड़ की जरूरत है फैक्ट्री बनाने के लिए, मशीन बनाने के लिए, एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए लकड़ की जरूरत है। ट्रेन बनाया बनाया तो ट्रेन बनाने के लिए लकड़ की जरूरत है। ट्रेन की पटरी के बीच में जो लगाया जाता है सपोर्ट, उसके लिए लकड़ की जरूरत है। तो कहाँ से लकड़ लाओगे, तो उसी यहीं से तो लाओगे। युद्ध चल रहा है, युद्ध के अंदर में आपको पैसे की जरूरत है, कहाँ से लाओगे, तो भारत की लकड़ बेच के लाएंगे, ठीक है। तो इस तरीके से भारत के जंगलों का दोहन करना स्टार्ट हुआ, ठीक है। अठारहवीं शताब्दी के अंदर में एक चीज़ यहाँ पे देखिए, कृषि प्रचलन, औपनिवेशिक टाइम पीरियड के अंदर में औद्योगिकरण से कृषि प्रचलन का दौर शुरू हुआ, जहाँ पे कृषि करना आरंभ किया गया लोगों के द्वारा। जब कृषि करना आरंभ किया गया तो एक तरह से ये भी देखा गया कि कृषि का इम्पैक्ट भारत के ऊपर पॉजिटिव तौर पे देखा गया। लोगों के पास नई जानकारी आ रही थी, मृदा के बारे में नई जानकारी आती, सोइल किस तरह से होता है, किस तरह से मूव ऑन करता है, किस तरह से उस रिएक्ट करता है, क्या चीज़ें हम करेंगे तो सोइल के ज़्यादा पैदावार होगा, सोइल से मृदा से ज़्यादा पैदावार होगा, उसके ऊपर में वर्क किया गया और ये एक पॉजिटिव इम्पैक्ट डालता है। पर mainly end of the result conclusion ये निकलता है कि औद्योगिकरण के टाइम पीरियड में, औपनिवेशिक दौर के अंदर में भारत सरकार, जो ब्रिटिश सरकार थी, भारत का दोहन किया उसने, ठीक है, किस प्रकार से जंगलों का दोहन करके, वनों का दोहन करके, ठीक है, जो वहाँ के लोग थे उनका अधिकारों का हनन करके उसका दोहन किया गया, ठीक है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन, जैव विविधता की व्याख्या तथा इसका महत्व। अब जैव विविधता होता क्या है, देखो कोई भी आसपास में आप घर के अंदर में बैठे हो, ठीक है, कुछ भी चीज़ आपको दिख रहा है, कॉकरोच, चींटी, छिपकली, कुछ भी दिख रहा है, वो एवरीथिंग is like biodiversity, ठीक है, जैव विविधता के अंदर में आता है, उसको हम सब कुछ जैव विविधता के अंदर में कहते हैं। कहते हैं कि सजीवों में पाए जाने वाले विभिन्न प्रकार के ही जीव को जैव विविधता कहते हैं। जो भी चीज़ सजीव है, जो जिंदा है, उसको हम जैव विविधता के अंदर में शामिल करके चलते हैं। पेड़ पौधे, जीव जंतु, सूक्ष्म प्राणी जीव विविधता के पार्ट हैं, ये मान के चलते हैं। वर्तमान के अंदर में जो भारत के अंदर में जैव विविधता है, एक चिंता का विषय है, क्योंकि धीरे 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 कई सारी जो चीज़ें हैं वो विलुप्त होते जा रहे हैं, गायब होते जा रहे हैं, वैनिश होते जा रहे हैं। रीज़न क्या है भैया, तो हमारी लापरवाही, ठीक है। यहाँ पे कुछ आंकड़े मैं आपके सामने रखता हूँ कि उस समय क्या था और अभी क्या है, वो थोड़ा सा यहाँ पे डिस्कस करते हैं टाइम को मद्देनजर रखते हुए। कहा जाता है कि भारत के अंदर में लगभग पैंसठ हजार, ठीक है, पैंसठ हजार, सिक्सटी फाइव के प्रजातियां, अलग अलग तरह की प्रजातियां पाई जाती हैं, जिसके अंदर में से 2546 प्रजातियां सिर्फ मछलियों की हैं। 2546 प्रजातियां, इसमें से मुश्किल से आपने 2-3 तरह की मछली खाई होगी। टोटल 2546 <clears throat> प्रजातियां मछली की हैं, जिसमें से और हम बात करें तो बारह सौ अट्ठाईस प्रजातियां सिर्फ पक्षियों की हैं, बर्ड्स की हैं। आप कितने बर्ड्स को जानते हो? पाँच दस, ठीक है। पाँच हज़ार से ज़्यादा जो प्राप्तियाँ, जो प्रजातियां हैं वो <clears throat> प्रवार प्राणी की है, चूर्ण प्रवार प्राणी की, जो छोटे छोटे होते हैं ना उनके प्राणी की हैं, ठीक है, जिनको प्रवार चूर्ण प्राणी कहते हैं, उनको पाँच हज़ार से ज़्यादा उनकी प्रजातियां हैं। चालीस हज़ार से ज़्यादा जो प्रजातियां हैं, ठीक है, चालीस हज़ार से ज़्यादा, यहाँ पे पैंसठ हज़ार जो नंबर है ना, ये पैंसठ लाख होने चाहिए थे, ठीक है, इन्होंने यहाँ पे मिसप्रिंटिंग है, ठीक है, तो ये पैंसठ लाख के तौर पे ले जाओ, क्योंकि चालीस हज़ार, ये चालीस हज़ार की जो प्रजातियाँ कह रहा है वो कीड़े मकोड़ों की। कीड़े मकोड़े कितने जानते हो आप? ठीक है, वो चालीस हज़ार के करीब में सिर्फ कीड़े मकोड़े हैं, ठीक है, चालीस हज़ार के करीब में। उसके बाद में कहा जाता है चार सौ अट्ठाईस प्रजातियां सांपों की है। ये सिर्फ एक रफली आंकड़ा मैं बता रहा हूँ आपको, रियलिटी इससे कहीं ज़्यादा है, और जिस समय बुक छपी होगी ना उसके बाद में कितनी और आ गई होंगी। चार सौ अट्ठाईस तरह के सांप हैं। तीन सौ बहत्तर तरह के स्तनपायी जीव है जो दूध दे सकते हैं, स्तनपायी जीव जिसे हम बोलते हैं, तीन सौ बहत्तर तरह के। दो सौ चार तरह के जो उप उपचर हैं, प्रजातियां उपचर की, उपचर जो इधर उधर घूमते रहते हैं, ठीक है, दो सौ चार तरह के। इक्यासी तरह के स्तनधारी हैं जिनके स्तन होते हैं, ठीक है, वो स्तनधारी इक्यासी तरह के, इक्यासी टाइप्स के वो हैं। उसके साथ साथ में यहाँ पे कहा जाता है सैंतालीस तरह की प्रजातियां पक्षियों की हैं, जो अलग अलग तरह की पक्षियाँ जो होती हैं उनकी है। पंद्रह तरह की सर्प सरीसृप हैं जो अलग अलग तरह के सांप होते हैं उनकी बात कर रहा है। तीन तरह की उपचर होते हैं। तो ये अलग अलग उसके अंदर में ना कई सारे और वेराइटी हैं, ठीक है, आप अगर जोड़ोगे ना तो बहुत सारे आ जाते हैं और लाखों करोड़ों यहाँ पे होते हैं। पर एक नंबर हम लेके चलते हैं कि अगर पैंसठ हज़ार है तो पैंसठ हज़ार में चालीस हज़ार कीड़े मकोड़े हो गए, इतने ये हो गए, इतने ये हो गए, तो इस तरीके करके ये जीव जंतु हैं। और इसमें से जो अभी सबसे बड़ी जो चिंता का विषय है जैव विविधता के अंदर में, भारत के अंदर में नंबर बहुत बुरी तरह से गिरते जा रहे हैं, ठीक है। आपने कुछ समय पहले देखा होगा एक न्यूज़ में कि चीता को करोड़ों देश से लाया गया था, बाहर से, विदेश से प्रधानमंत्री ने मंगवाया था भारत के अंदर में चीताओं की संख्या बढ़ाने के लिए, ठीक है। तो रीज़न क्या है, हमारे पास क्या था नहीं, हमारे पास भी था, पर हमारा विलुप्त हो गया। विलुप्त होने का मतलब रीज़न क्या था कि हमारी लापरवाही, शिकार किया गया, उसको मारा गया, ठीक है, या फिर जनसंख्या इतनी ज़्यादा बढ़ी कि जंगलों को काटा गया, ठीक है, उसके कारण से, उसके कारण से ये सारी चीज़ें होती चली गई, ठीक है। यहाँ पे अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, हमारा क्वेश्चन नंबर एट, ठीक है, सीबीडी और ट्रिप्स है क्या, इसके बारे में, इसके संघर्ष क्या है, इसके बारे में हम यहाँ पे बात करते हैं। देखो इस वाले टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, आपको डिटेल में पढ़ना चाहिए, इसको मैं थोड़ा सा ही आपको बताने वाला हूँ। सीबीडी को हिंदी में कहते हैं जैविक विविधता कन्वेंशन, ठीक है, जैविक विविधता कन्वेंशन, कन्वेंशन ऑफ बायोडाइवर्सिटी आप ये कह सकते हो। ट्रिप्स को हिंदी में कहते हैं बौद्धिक संपदा अधिकार, बौद्धिक संपदा अधिकार हिंदी में बहुत ईजी है, कई सारे बच्चों को टफ लगेगा। बौद्धिक संपदा अधिकार इंग्लिश में इसे कहते हैं trade related aspect of intellectual property right. ठीक है, जो भी व्यापार करते हैं उससे संबंधित जो अधिकार होते हैं उसके बारे में यहाँ पे हम बात करते हैं। और बौद्धिक संपदा अधिकार वाले में क्या होता है कि भैया कोई भी आपके आसपास में चीज़ें हैं उसको किस तरह से हम बचा सकते हैं, तो उसके लिए तीन रूल भी बात करता है सीबीडी के अंदर में। सीबीडी के अंदर में क्या होता है, सबसे पहला रूल होता है संरक्षण का। ठीक है, भैया उसको बचाओ, संरक्षण करो। दूसरा रूल होता है सतत विकास का। सतत विकास मतलब क्या कि आज पानी आप देख रहे हो, आज आप देख रहे हो तो आप चाहो कि आपका बच्चा भी देखे, ठीक है, उसके बच्चे भी देख सकते हैं, उसके बच्चे भी देख सकते हैं, मतलब क्या निरंतर सतत विकास उसी तरह से चलता रहे और सभी लोगों को मिल सके, सभी का उस पर अधिकार हो, एक व्यक्ति का प्रॉपर अधिकार ना रहे, ठीक है, सभी तक पहुंच सके, उसको हम सतत विकास के तौर पर देखते हैं। ठीक है, तीसरा आता है उचित और न्याय संगत बंटवारा। भैया ऐसे ही तरीके से बांटा जाए, घर के अंदर में मम्मी कोई सामान लेकर आती है, बांटती है ना कि ये वाला तेरा इतना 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 करके, तो इस तरह से न्याय संगत उचित तरीके से बांटा जाए कि सभी लोगों को बराबर मिल सके, ऐसा ना हो कि किसी ने पूरा भर लिया, पूरा स्टोरेज भर लिया और किसी के पास कुछ नहीं। ठीक है, तो ये चीज़ें यहाँ पे देखी गई। ठीक है, समझ में आता है। ट्रिप्स के अंदर में क्या बात किया जाता है, ट्रिप्स के अंदर में ट्रिप्स का नॉर्मली बौद्धिक संपदा अधिकारों के बारे में बात करते हैं कि अगर मान लो किसी के ऊपर मैंने एक बुक लिखी, तो बुक लिखी भैया तो चोरी हो सकती है बुक, कोई मेरा कंटेंट चोरी कर सकता है, तो मैं क्या करूंगा उसके ऊपर कॉपीराइट क्लेम करूंगा, कॉपीराइट के अंदर में डाल दूंगा कि भैया अगर मेरी बुक किसी ने और ने डाली, ठीक है, किसी और ने लिखी, तो उसके ऊपर कॉपीराइट क्लेम होगा, उसके ऊपर केस होगा, मानहानि का मतलब जो भी होगा कॉपीराइट क्लेम के तहत उसके ऊपर केस करेंगे। मैंने वीडियो बना के डाला यूट्यूब पे, किसी ने क्या किया, बहुत चालाकी किया, उसने वीडियो को कॉपी किया, डाल दिया दोबारा से डाउनलोड करके। ठीक है, तो क्या करूँगा मैं, लीगल एक्शन ले सकता हूँ, बिल्कुल ले सकता हूँ। ठीक है, यूट्यूब पे जाऊँगा, कंप्लेन करूँगा, उसकी वीडियो को डिलीट करवाऊंगा, उसके चैनल को डाउन करवा सकते हैं, और भी बहुत तरह के राइट्स हैं वो आ सकते हैं। अब अगर आपने किसी सॉन्ग अगर कभी डाला हो अपने चैनल पे, कभी किस गलती से, कभी बचपन में, ठीक है, तो आपके पास एक मेल आया होगा कि आपने कॉपीराइट का उल्लंघन किया, कॉपीराइट एक्ट का उल्लंघन किया है, जिसके थ्रू जो भी आपकी अर्निंग होगी उस व्यक्ति को चला जाएगा, या वीडियो डिलीट कीजिए, या इस पार्ट को डिलीट कीजिए, या उसको क्रेडिट दीजिए, अलग अलग तरह के चीज़ें होती हैं, टर्म एंड कंडीशंस होती हैं। तो ट्रिप्स उसके बारे में बात करता है, कॉपीराइट के बारे में बात करता है, ठीक है, ट्रेडमार्क के बारे में बात करता है, लोगों के बारे में बात करता है, कोई भी लोगो है आप उसका यूज़ नहीं कर सकते, अलग अलग तरह के ट्रेड जो व्यापार से संबंधित चीज़ें हैं उसके बारे में यहाँ पे बात करता है। ठीक है, ये डब्ल्यू टी ओ के द्वारा, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा लाया गया था यहाँ पे। तो इसके बारे में मैं ज़्यादा यहाँ पे डिटेल में नहीं बताऊंगा, तो यहाँ पे आप आपको थोड़ा सा स्टडी करना है जिससे आपको चीज़ें समझ में आए। यहाँ पे अगला क्वेश्चन हमारा आता है कि गांधी जी के विकास, ठीक है, गांधी जी के विकास के गैर औद्योगिक मॉडल, ठीक है, उसकी आलोचनात्मक परीक्षण कीजिए। अब देखो गांधी जी का क्या मानना था, सिंपल सा यहाँ पे एक लॉजिक के साथ में, ठीक है, एक लॉजिक के साथ में बताऊं गांधी जी का क्या मानना था। गांधी जी स्टार्टिंग से मानकर चलते थे भैया वो एक ग्राम स्वरूप योजना की बात करते थे, ठीक है, वो पूरे विश्व को एक ग्राम के तौर पे देखते थे। ग्राम मतलब क्या, गांव के अंदर में क्या होता है, आप किसी भी बच्चे को पकड़ो, उससे पूछो भैया सोहन जी कौन है, सोहनलाल मोहनलाल कौन है, वो पूरे खानदान का डिटेल दे देगा, सोहनलाल के बाप, उसके बाप, उसके बाप, उसके बाप का डिटेल दे देगा। रीज़न क्या है कि उसको सबके बारे में पता है, ठीक है। पर शहर के अंदर में आप कौन हो आपके नीचे वाले फ्लैट वाले को पता नहीं है, नीचे में कौन रहता है आपको पता नहीं है, ठीक है।
ये चीज़ें होती है। तो गांधी जी ने ये देखा किस तरीके से ना हम ग्राम विकास की ओर बढ़ सकते हैं, पूरे विश्व को एक गांव के तौर पर उसको विकसित करना चाहते थे, वहाँ पे बाउंड्री लेस स्टेट्स का निर्माण करना चाहते थे। जो भी राज्य बने ना, उस सीमा विहीन राज्य बने, ऐसा ना हो कि दिल्ली से मुंबई से आज होता है ना कि हम दिल्ली से हैं, वो बिहार से, वो बिहारी हो गया, ठीक है, वो गुजराती हो गया, ये क्या स्टेट्स है, वो लोगों को बढ़ता जा रहा है, लोग बढ़ते जा रहे हैं। तो गांधी जी ये नहीं चाहते थे। ये तो मैंने थोड़ा सा अलग बताया, बट नॉर्मल यहाँ पे आप इनके टॉपिक के ऊपर आओगे तो यहाँ पे ये देखा गया कि गांधी जी के द्वारा एक हिंद स्वराज की पुस्तक लिखी गई थी जिसके अंदर में काफ़ी सारी चीज़ों के बारे में बात की गई, ठीक है। उन्होंने ये कहा कि जो भी आज का जो दौर है मशीनरी युग है, मशीनरी युग के अंदर में क्या होगा कि एक के ऊपर अधिकार, एक के पास अधिकार ज़्यादा आ जाएगा, एक के पास चीज़ें बहुत ज़्यादा आ जाएंगी, पर दूसरे के पास में चीज़ें नहीं रहेंगी। तो हमेशा हमें विकल्प के बारे में सोचना है, उसकी तरफ बढ़ना है कि और जो भी चीज़ें आप दे रहे हो, गवर्नमेंट कुछ भी चीज़ें ला रही है, तो ऐसा ना हो कि एक ही वर्ग के लिए लाए, तो पूरे सभी वर्ग के तक पहुंचे, समान विकास हो, सतत विकास हो, उसके बारे में बात करते हैं गांधी जी, ठीक है। गैर औद्योगिक मॉडल के बारे में बात करते हैं कि यार इंडस्ट्रियलाइजेशन लाना जरूरी नहीं है, उसके बिना भी आप विकास कर सकते हो, किस तरह से विकास करोगे, किस तरह से ग्रो करोगे, गांधी जी ने उस चीज़ को पॉइंट आउट किया, वहाँ पे उस चीज़ को लेकर वो चलते हैं, ठीक है, समझ में आता है। तो दोस्तों यहाँ पे ये वीडियो यहीं पर एंड होगी, ठीक है। मैं बहुत ज़्यादा लेट हो चुका हूँ ऑलरेडी अपने टाइम से, तो ये वीडियो यहाँ पे एंड करता हूँ मैं। आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट करके बताएं, और भी अगर इस तरह की वीडियोस आपको चाहिए तो आप कमेंट कीजिएगा, मैं ट्राई करूँगा कि मैं जल्दी जल्दी उस तरह की वीडियोस बना सकूँ और आपके लिए हेल्पफुल हो वीडियो। सजेशन लास्ट में यही रहेगा आप सभी Students के लिए कि आप लास्ट फाइव ईयर टेन ईयर की वीडियोस देखिए, उससे आपकी सिलेबस कंप्लीट होगा इजीली, आपको बुक भी पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि अगर आप वो वीडियोस को देखते हो, वीडियोस को पढ़ते हो तो उससे बहुत हेल्प मिलेगी। The E Nub के ऊपर में ऑलमोस्ट सभी जो सिलेबस हैं आपके, जो भी आपके सब्जेक्ट हैं, उनके लास्ट ईयर्स की फाइव इयर्स की क्वेश्चन पेपर की वीडियोस बनी हुई है, तो उनको भी देखें। हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें, जो भी आपके फ्रेंड्स हैं जिनको ज़रूरत है हमारे चैनल्स की, तो उनको भी शेयर करें, जिससे वो भी इसका बेनिफिट उठा सकें। तो friends thank you so much for watching me, thank you so much for listening me, bye bye, take care, all the best.